तो अगर हम बात करें रिजल्ट की, तो रिजल्ट आपका अब आ चुका है, फाइनल रिजल्ट है ये, इसमें कोई भी चेंजेस होते नहीं है। बात रही कितने परसेंट पे हम पास होते हैं, हमें पता है कि 60% Marks चाहिए होते हैं। ये बहुत बड़ी कंफ्यूजन है कई लोगों की, है ना। 150 Marks का आपका पेपर है, ठीक, 150 में से 60% हमें चाहिए होता है अगर हमें क्वालिफाई करना है। इसमें कोई मेरिट नहीं बनती सीटेट एग्जाम में, कई लोग मेरिट के भी वीडियोस आपको बनाते हुए मिल जाएंगे यूट्यूब पर, ठीक। तो ये 60% बनता है 90 नंबर। अब स्टेट वाइज पहले तो ये लिखते थे कि 55% जो है आपका एससी, एसटी, ओबीसी और डिफरेंटली एबल्ड लोगों के लिए 55% पे होता है, बट अभी उन्होंने मेंशन कर दिया कि स्टेट वाइज, स्टेट वाइज जो आपकी सरकार या जो आपका स्टेट या जिस भी इंस्टीट्यूशन में आप अप्लाई कर रहे हैं वहां जो भी आपकी कैटेगरी, कैटेगरी के लिए रिलैक्सेशन होगा वो आपको मिल जाएगा। आम भाषा में समझें तो हम कहेंगे कि जनरल के लिए 90 Marks और जो भी कैटेगरीज हैं SC, ST, OBC, differently abled, जो भी कैटेगरीज हैं उस केस में आपका 55%, तो 82 पॉइंट समथिंग बनता है, तो 82 पे जनरली मान लेते हैं हम कि आपका कैटेगरी में पास है। तो जिनके 82 Marks हैं अगर वो किसी कैटेगरी से हैं तो वो अपने आप को क्वालिफाइंग माने, क्वालिफाइड माने इस एग्जाम के लिए, और जो जनरल कैटेगरी से आते हैं उनका 90 स्कोर।